हेलो, नमस्ते जी, कैसे हो जी आप सब? आज ये देखिए मैं आपको बताऊंगी जो कि मेरे पास एक दुपट्टा है, ये है क्रीम कलर का और मैंने इसको बहुत यूज़ किया है वैसे तो, लेकिन ये ज़्यादा पुराना नहीं है, ये किसी सूट के साथ था तो सूट मेरा ख़राब हो चुका और दुपट्टा मेरा ठीक ठाक सा है, ज़्यादा पुराना भी नहीं और ज़्यादा नया भी नहीं है। तो इस पर है ये जो एक कॉफ़ी कलर की लेस लगी हुई है, तो मैंने इस लेस को हटा दिया ताकि मैं इस पर कोई और लेस लगा सकूँ, ताकि मैं किसी और सूट पे इसको मैच कर पाऊँगी। और कॉफ़ी कलर की लेस से तो मैं इसको एक ही सूट पे मैच कर पाती ताकि वो कॉफ़ी कलर का होता तो। और ये गोल्डन कलर की लगाने के बाद मैं इसको किसी भी सूट पे यूज कर सकती हूँ। ये आप देख सकते हैं मेरे पास दो तरह की लेस हैं, एक तो जिसमें ये डॉट्स से बने हुए हैं गोल गोल, और मैंने ये लेस ली है क्योंकि ये लेस थोड़ी सी ज़्यादा मैच हो रही थी, वो थोड़ी ज़्यादा पतली भी लग रही थी। और इसमें कुछ फूल भी बने हुए हैं गोल्डन कलर के इस दुपट्टे में, और इसमें भी कुछ गोले से बने हुए हैं जो कि लेस में बहुत अच्छे लग रहे हैं। और लगाते वक्त आप ध्यान रखें कि लेस भी थोड़ा देख लें, इनका इसका भी कुछ साइज़ होता है। और ये लेस हम बिल्कुल किनारे पे लगाएंगे और इसकी सिलाई हम दो करेंगे ताकि हम इसको आस, आसानी से लगा सकें। एक सिलाई हमने बिल्कुल इसकी साइड में की है और दूसरी उस साइड करेंगे। इसका जो टाका लगाने का तरीका होता है वो बीच में ना लगाएं, लेस लगाने का तरीका सही होता है। ये एक साइड से हमने लगा लिया, आप ये देख सकते हैं। अब हम लगाएंगे दूसरी साइड से ताकि ये उभरी उभरी ना रहे। अगर आप बीच में लगाओगे तो दोनों साइड से उखड़ी हो जाएगी ये और अच्छी भी नहीं लगेगी ये, फिर इतनी इसकी फिनिशिंग नहीं आएगी जितनी अब आएगी। ये अब लगाने के बाद दिखाऊंगी मैं आपको कैसी लगेगी। अगर आपके पास कोई ऐसा दुपट्टा हो या लेस हो, ये लेस मेरी साड़ी की थी जो कि मैंने यूज की हुई साड़ी थी, उससे उधेड़ दिया मैंने, इसको अलग कर लिया। ये आप देख सकते हैं, इसको ऐसे ही लगाना है। आप भी ऐसे लगा सकते हैं अगर आपके पास कोई दुपट्टा हो और आप उसको फिर से यूज़ करना चाहते हो, क्योंकि गोल्डन कलर का दुपट्टा तो वो आपको पता है मैं किसी भी सूट के साथ मैच कर सकती हूँ इसको। और इस पर मैंने थोड़ी थोड़ी प्रेस भी प्रेस भी कर ली ताकि ये थोड़ी जमी जमी रह जाए, थोड़ी सी उखड़ी उखड़ी ना रहे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ थोड़ी उखड़ी उखड़ी है तो प्रेस करने के बाद ये थोड़ी जम जाएगी। ये देख लो आप, मेरा दुपट्टा कितना अच्छा हो गया और अच्छा भी लग रहा है वैसे ये लेस। और मैं इसको किसी भी सूट, पजामी, प्लाजो जो भी मेरे पास साथ, जो भी मेरे पास सॉरी है उस पर मैं यूज़ कर सकती हूँ। और ये लेस है जो कि मैं आपको इसकी कोई वीडियो बनाऊंगी, ये जो भी मैं जिस पे भी इसको यूज़ करूँगी, जो भी मेरे पास सूट हो या दुपट्टा, साड़ी, जिस पे भी मैं इस लेस को यूज़ करूँगी ना तो उसकी वीडियो ज़रूर बनाऊँगी, वो भी आप देख लेना। और मेरी वीडियो को लाइक कर देना और शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कमेंट करके बताना आपको मेरा दुपट्टा कैसा लगे।